हेलो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो आपकी, हमारी, हम सब के मानसिक और शारीरिक स्थिति को दर्शाती है। आज हम सबकी आर्थिक स्थिति खराब है, सभी लोग पैसों के लिए परेशान हैं। ऐसी क्या गलती है जिसके कारण हमें Stress हो रहा है, एंजाइटी हो रही है, और इन सब चीज़ों के पीछे मुख्य वजह जो है इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कैसे हम इस स्थिति से उबर सकते हैं, जीवन में खुश रह सकते हैं और अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सकते हैं। तो आइए वीडियो जल्दी से शुरू करें और कुछ इंपॉर्टेंट बिंदुओं पर प्रकाश डालें जिसमें ये हमें पता चलेगा कि जो स्थिति हमारी इस समय फाइनेंशियल कंडीशन जो हमारी है वो ख़राब है, वो क्यों है और कैसे हम उसको कोप अप यानी इम्प्रूव कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर लें और बगल के बेल आइकन को क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे जब भी हम इस चैनल पर नया वीडियो लाएं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। अगर आप पिछले 10-15 सालों की बात करें तो हर परिवार की जो फाइनेंशियल सिचुएशन है वो डिग्रेड हुई है, वो कमज़ोर हुई है, वो गिरी है। इस वीडियो में हम जो 10 प्रमुख वजहें हैं जिसके कारण ये सिचुएशन हुई है उस पर हम नज़र डालेंगे। सबसे पहला है कि परिवार में आज की डेट में सभी के पास स्मार्टफोन होना। परिवार में 5 लोग हैं तो 5 स्मार्टफोन कम से कम, 10 लोग हैं तो कम से कम 10 स्मार्टफोन जरूर होगा। जितने व्यक्ति होंगे उतने स्मार्टफोन मिनिमम जरूर परिवार में होंगे। कई परिवार में तो एक एक लोगों के पास दो दो तीन तीन फ़ोन भी हैं। तो जब स्मार्टफोन की संख्या एक फैमिली में बढ़ी है तो आपको स्मार्टफोन खरीदने के लिए पैसा भी खर्च करना पड़ेगा, तो ऑब्वियसली आपके फाइनेंशियल सिचुएशन तो ख़राब होगी ही। दूसरा है, जो पैसा हम कमाते हैं मेहनत करके सैलरी के रूप में, इनकम के रूप में, वो पैसा जब हम खर्च करते हैं तो उसमें से एक बड़ा अमाउंट लोन और क्रेडिट कार्ड में खर्च हो रहा है। यानी कि हम क्रेडिट कार्ड से हम मार्केटिंग करते हैं, शॉपिंग करते हैं, और जब हमारी सैलरी आती है तो सैलरी का एक बड़ा हिस्सा जो है क्रेडिट कार्ड का बिल जमा करने में चला जाता है। या हम लोन लेते हैं, उस लोन की ईएमआई या इंटरेस्ट चुकाने में जो है हमारी सैलरी का एक बड़ा हिस्सा है, हमारी इनकम का एक बड़ा हिस्सा खर्च हो जाता है। हमें ये लगता है कि पैसा कमा के हम अपना लोन और क्रेडिट कार्ड का बिल दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे खर्चे उससे और बढ़ जाते हैं लोन और क्रेडिट कार्ड के कारण। और जब हम जो पैसा कमाते हैं और जब हम लोन और ई लोन का ईएमआई और क्रेडिट कार्ड का बिल जब पे करते हैं तो हमारे पास पैसा काफ़ी कम बचता है। तो ये भी एक समस्या है हमारे फाइनेंशियल सिचुएशन को ख़राब होने में।
तीसरा है कि आज के डेट में कार को सोशल स्टेटस यानी सोशल सिंबल के लिए लोग खरीदते हैं। कार एक ज़रूरी चीज़ है, अगर परिवार बड़ी है तो कार का यूज़ आपको करना चाहिए भी और कई बार कार की नीड सबको होती भी है, लेकिन अक्सर देखा गया है कि आज के ज़माने में कार का लोन मिलना आसान है, कार की जो मार्केटिंग है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। कई बार लोग कार सिर्फ इसलिए ख़रीदते हैं क्योंकि पड़ोसी ने ख़रीदा है या कार होना चाहिए या सोशल स्टेटस के लिए दिखाने के लिए लोगों को कि हमारे पास कार है। तो इसलिए अक्सर लोग पाँच लाख, सात लाख, दस लाख, पंद्रह लाख तक की कार लेते हैं और उस कार को ख़रीदने के बाद उसका यूज़ उतना नहीं करते हैं, लेकिन उसके कारण जो खर्चा हो जाता है उसकी भरपाई के लिए उनकी सिचुएशन फाइनेंशियल तौर पे ख़राब ज़रूर होती है। जन्मदिन और सालगिरह में आजकल खूब पैसा खर्च होता है और हम मेहमानों को बुलाते हैं, ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं, काफ़ी ग्रैंड तरीके से हम बर्थडे या एनिवर्सरी मनाते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि मेहमानों को बुलाया है, फैमिली मेम्बर्स को बुलाया है, हमें उनके साथ समय गुजारना है। हम समय ना गुजार के हम बर्थडे और एनिवर्सरी में पैसा खर्च करने में बिजी रहते हैं और जब बर्थडे और एनिवर्सरी ख़त्म हो जाती है और जब पैसा खर्च हो जाता है तो फिर परेशानी बढ़ती है, लोगों में Stress बढ़ती है। बल्कि करना ये चाहिए कि हर व्यक्ति को एक नॉर्मल तरीके से बर्थडे एनिवर्सरी मनाना चाहिए और जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जो गेस्ट्स आए हैं, उनके साथ ज़्यादा समय गुजारना चाहिए, ना कि बर्थडे और एनिवर्सरी में ज़्यादा खर्च करके। ठीक वैसे ही अगर पांचवा पॉइंट देखें तो शादी और पारिवारिक समारोह में भी आजकल खूब खर्च होता है। शादियों में लाखों करोड़ रुपए खर्च होते हैं क्योंकि ये आयोजन एक ऐसा आयोजन माना जाता है कि जिसमें जितना ज़्यादा आप पैसा खर्च करेंगे उतना ज़्यादा बड़े आप दिखेंगे। लेकिन यहाँ पे भी आम आदमी ये भूल जाता है कि शादी में दो लोग मिलते हैं, दो लोगों की, एक लड़का एक लड़की की शादी होती है। शादी का दिन एक नॉर्मल डेज की तरह 24 घंटे 48 घंटे बाद बीत जाता है और फिर दोबारा आदमी अपने नॉर्मल लाइफ स्टाइल में लौट आता है। और जब शादी में ज़्यादा पैसा वो खर्च कर देता है तो शादी के बाद जब उसकी नॉर्मल लाइफ, जब जब दोबारा उसको नॉर्मल लाइफ चलानी होती है तो वहाँ वो प्राप्त, वहाँ वो सोचता है कि उसके पास पैसे की प्रॉब्लम है और फिर वहाँ से भी चिंता शुरू हो जाती है। तो बेटर ये है कि शादी में पैसे कम खर्च की जाएँ और एक जितना आप सिंपल और नॉर्मल तरीके से शादी कर सकते हैं उतना आपके फाइनेंशियल कंडीशन के लिए अच्छा रहेगा और आपको कम से कम Stress होगा। लोग आजकल के ब्रांड कॉन्शियस हैं, वो एक निश, एक निश्चित ब्रांड के ही कपड़े पहनेंगे, शूज़ पहनेंगे, कार चलाएंगे, बाइक खरीदेंगे।
उससे होता क्या है कि ब्रांड के नाम पे आप फिजूल खर्ची भी करते हैं, क्योंकि आपको ये दिखाना होता है, बताना होता है कि आप सिर्फ एक फ़लाँ फ़लाँ ब्रांड के ही चीज़ें यूज़ करते हैं। और सच्चाई ये है कि ब्रांड कॉन्शियस होने से नुकसान भी आप ही का होता है, क्योंकि आपके जेब पे, आपके पॉकेट पे ज़्यादा लोड पड़ता है, असर पड़ता है और फिर उसकी भरपाई जब आप करने जाते हैं तो आपको तमाम समस्याएँ आती हैं, Stress आपके बॉडी में बढ़ता है। ठीक वैसे ही आदमी का लाइफस्टाइल भी आज के ज़माने में चेंज हुआ है, खान पान चेंज हुआ है। लाइफस्टाइल और खान पान चेंज होने से आप बीमार पड़ते हैं, आपको शारीरिक रोग होते हैं, मानसिक रोग होते हैं और उसके सॉल्यूशन के लिए आप मेडिकल के जो हेल्प लेते हैं उससे भी आपका खर्चा बढ़ता है और जब खर्चा बढ़ता है तो आपके परिवार की जो वित्तीय स्थिति होती है वो ख़राब होती है। सातवां जो पॉइंट है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अक्सर देखा गया है कि अगर आपका कोई रिलेटिव, आपका कोई फ्रेंड, आपका पड़ोसी अगर कहीं बाहर घूमने गया है तो अगले दिन से शुरू हो जाता है घर में कि अगर वो घूमने गए हैं तो हमें भी बाहर घूमने जाना चाहिए। तो हम घूमने इसलिए नहीं जा रहे हैं कि हम घूमने जाना चाहते हैं, हम घूमने इसलिए जाते हैं क्योंकि हमारा जानने वाला कोई व्यक्ति घूमने गया है और हम उससे बेटर जगह जाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि हम अपने आप को ये दिखा सके, उसको ये दिखा सके कि हम उससे बेहतर हैं। और अगर आप बाहर घूमने जा रहे हैं तो फिर आपके खर्चे बढ़ते हैं और कहीं ना कहीं जो है Financial Stress आपके जीवन में बढ़ता है। बाहर घूमना गलत नहीं है, बाहर बिल्कुल घूमने जाना चाहिए, लेकिन उस समय जब ज़रूरत आपको हो, ना कि किसी को दिखाने के लिए। आजकल तमाम ऐसे आपके एप्लीकेशंस हैं, तमाम ऐसे ऑप्शंस हैं जिससे आप घर पे अपना खाना मंगा सकते हैं। घर पे खाना कम आप खाते हैं और बाहर खाना आज के ज़माने में ज़्यादा खाते हैं, और जब ज़्यादा बाहर खाना खाएंगे तो खर्चे ऑब्वियसली बढ़ेंगे। ये भी कहीं ना कहीं एक सोशल स्टेटस बन गया है। बाहर खाना ज़रूर खाना चाहिए, लेकिन कभी-कभार, ना कि हफ्ते में दो या तीन बार। और ऑब्वियसली खाना बाहर का महंगा होता है तो आपका जो वित्तीय जो स्थिति होगी उससे भी ख़राब होगी। नौवां पॉइंट है, आज के ज़माने का स्कूल है, पढ़ाई लिखाई है, हॉस्पिटल है, ये सब कुछ कमर्शियल रूप धारण कर चुका है। पैसा फेंकिए, तमाशा देखिए। जितना ज़्यादा आप पैसा दे पाएंगे उतने बड़े स्कूल में आप पढ़ पाएंगे, जितना ज़्यादा आप खर्च कर पाएंगे उतने बड़े हॉस्पिटल में आप इलाज करा पाएंगे। लोग ये सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा खर्च करके ज़्यादा महंगे स्कूल में पढ़ा कर ही बच्चे का भविष्य बन सकता है, बल्कि वो गलत है। बच्चा आगे पढ़ता है, आगे बढ़ता है अपनी काबिलियत से, अपने फैमिली सराउंडिंग से। और हाँ, अच्छे स्कूल में ज़रूर पढ़ाना चाहिए, लेकिन इस दौरान आप ये गलती कर देते हैं कि ज़्यादा फीस देने के कारण आप अपने ऊपर Stress लेते हैं। बच्चा तो बेचारा पढ़ता है, लेकिन आप अपने जीवन में तमाम समस्याओं को भी दावत देते हैं, मेंटल Stress लेते हैं, जो कहीं ना कहीं आपके लिए और आपके फैमिली के लिए नुकसानदायक भी होता है।
आप घर बनवा रहे हैं, आप ऑफिस बनवा रहे हैं अपना, तो उसमें उसके इंटीरियर्स में भी आप काफ़ी खर्च करते हैं, उसका मेंटेनेंस कॉस्ट कॉस्ट इससे बढ़ता है। कहीं ना कहीं घर बनवाने में आज के टाइम पे देखा गया है कि पहले के मुकाबले लोग दो गुना तीन गुना पैसा खर्च कर देते हैं सिर्फ अंदर की सजावट पे। क्या वाकई उसकी ज़रूरत है? क्या उसमें कुछ कंट्रोल नहीं किया जा सकता है? ये भी सवाल सोचने का है। तो फ्रेंड्स, ये था दस प्रमुख चीज़ें जिसके कारण आज के समाज में आपकी हमारी सबकी वित्तीय स्थिति खराब हो रही है। इसको रोका नहीं गया तो ये आगे और ख़तरनाक होगा। हम दूसरे की जीवन शैली को कॉपी कर रहे हैं, उसकी नकल कर रहे हैं, लेकिन हम ये नहीं समझ रहे हैं कि हमारी ज़रूरत क्या है और हमारी आमदनी क्या है। कम आमदनी में भी जीवन का आनंद उठाया जा सकता है, और अगर आप अपने आप को समझें, अपने फैमिली को समझें। और अगर ये चलता रहा, आपने इस चीज़ को नहीं समझा, तो जीवन में Stress भी बढ़ेगी, चिंता भी बढ़ेगा और कहीं ना कहीं आगे आने वाले समय में इसका नुकसान भी सभी को उठाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आप इस वीडियो को देख के कुछ चीज़ें ज़रूर आपके दिमाग में गई होंगी, समझी होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक करिए, ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो तक हैव ए नाइस डे।